आज हम देखेंगे कि ऑनलाइन अप्लिकेशन के बाद उसकी पेमेंट गैसे करें तो सबसे पहले हमें वो अप्लिकेशन का जो भी हमारा गेटवे उसका आपको नाम लिखना है जैसे कि MPSC की वेबसाइट तो MPSC की वेबसाइट पर आने के बाद हम यहां से उसकी लिंक के थ उसकी में वेबसाइट पर जाएंगे में वेबसाइट पर आने के बाद यह कंटेंड कभी कभी ब्लॉक कर देता है तो इसे यहां से अनब्लॉक भी करना पड़ सकता है आपको पिर उसके बाद हमें यहां से ऑनलाइन पेमेंट पर आना है ऑनलाइन पेमेंट पर आने के बा से login कर दिया है फिर आपको यहां से profile creation करना होता है online application अगर आपका new application आप apply करना चाहते है तो यहां से apply कर सकते है तो यह इंशालों हम फिर कभी देखेंगे कोई application form my account के section में आने के बाद हम यहां से competitive exam पर click किया तो यहां पर वो detail आ गई 2019 में जो exam होने वाला है अभी तो उसकी हमें select कर लेना है और उसके बाद हम यहां से tick करेंगे वो application number पर या फिर application ID पर जिसे हम apply करना चाहते है उसके बाद यह अनपेड है तो यहां से pay now करना है pay now करने के बाद वो online payment का option यहां पूछेंगा या फिर आप कौन सा करना अचारे महा सेवा के इंदर से या फिर चालंज से करना है तो हम online payment का selection करेंगे online payment के selection करने के बाद वो redirect होंगा payment के gateway पर वो पूछेंगा आपको wallet से करना है या need banking से तो need banking में अलग-अलग options है और उसके charges रहेंगे different credit card debit card से भी आप directly कर सकते है IMPS यान immediate fund transfer और UPI address जैसे के phone पे की link होती है adder at YBL वकर इस तरह तो हम wallet में अभी फिलहाल payment का gateway पेटियम करेंगे अगर आपको वीडियो समझ में ने आए तो आप दो-तिन बार कर सकते है यहाँ पर amount बताएंगा वो शो करेंगा 384 total लगने वाले है तो हम यहाँ पर इसे process for payment करेंगे payment पर जाने के बाद वो wallet में आ जाएंगा पेटियम के महाँ से हम भी UPI भी ले सकते हैं यानि कि अगर UPI का address create कर सकते हैं फोन पे का गूगल पे का तो add the red YBL फोन पे कर रहेंगा और अलग-अलग हो सकते है यहाँ यह मिसाल दी हुई यहाँ पर तो हमें यहाँ से credit card भी हम select कर सकते है नेट वैंकिंग भी कर सकते है और debit card भी तो हम debit card के तुरो देखेंगे तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि debit card का number यहाँ पर insert कर देना है जूकर यह confidential होता है तो इससे हम थोड़ा stop करके लिख लेंगे वैसे हम user को सिखाने की हसाब से हम थोड़ा risk ले रहें लेकिन आपसे यह गुजारिश है कि किसी को भी अपना ATM card का number वगरा ना दे हाला कि अगर इससे बहुत सारे missius हो सकते है है इसकी वैलेटी हमें दालना है और अगर बैंक का करम चाही कि उन आपसे पूछे कि आपका इसका number दीजिए तो आप उसे ना दे यहां से आपको cvv जब नंबर होता है वो debit card के back side में लिखकर आता है जो हम उसे दाल लेंगे तीन डिजिट यहां पर example भी दी गई है यहां पर से तो इसे यहां पर से pay now करना है pay now करने के बाद वो redirect होंगा एक bank के gateway पर और वहां से OTP मांगेंगा हो यहां एक confirmation के लिए OTP आएगा और आप जैसे दे सकते हैं card का number यहां खुद show नहीं किया हुआ है अधूरा बताया गया है तो आप सोच सकते कि कितना risk हो सकता है ATM का card का number आप देना यह debit card बहुत सारे लोग ATM card समझ में नहीं आता है उन्हें debit card तो ATM card भी कहे कर उन्हें बताया जा सकता है तो यहां से अभी हम number इंटर करेंगे